गुआ नुदि ella lξ, अपने लोग लास्ट टू टार्म से घुमनुडली करण के उपर वातलाप कर रहे हैं और विकत दोसेimes कि मंहज़ी करन्ट का क्या अर्थ है क्या disappointment है क्या इसकी विशेष्टाएं हैं, क्या इसके positive aspects हमें दुन्या के उपर देखने को मिलते हैं, जिसमें last में हम लोग जो ले रहे थे वो ये कि किस प्रकार से भू मंडली करण के बाद या वैस्वी करण की वजह से पूरी दुन्या में व्यापार के खित्र में खुलापन आया ह विदेशी निवेश के प्रती राष्ट्रों में उदार्ता बढ़ी हैं, बाजार क्षित्र में विस्तार हुआ, वो भोगताओं को सस्ती कीमत पर अच्छी क्वालिटी की वस्तु में उपलप्त होने लगी, सामाजिक वराजनितिक समस्याओं और मुद्दों नेविस्वव व्यापी स्वरू धारण कर लिया, अंतर राष्ट्रिय आर्थिक प्रतिसपरधा के कारण उत्पादन में व्रधी भी हुई, वैस्वी करण ने संचार तकनीक और सूचना के ख्षित्र में जबर्दस्त आंधी लादी, कोई भी खटना आज कुछ ही पलों में पूरे विश से कुड़ गई हैं, संचार करांती ने और भूम अंडली करण ने विभिन जो जाती अताये हैं, नसल हैं, उनकी जो अस्मिता है, उसको एक नए तरीके की गती शीरता और सतरकता प्रदान की है, नेक्ट जो हम लोग लेने जा रहे हैं, वो ये है, कि वैस्वी करण से पूर पड़ रहा है, या इसको हम ये कहें, कि वैस्वी करण के क्या निगेटिव आस्पेक्ट्स हमको देखने को मिल रहे हैं, तो इसमें हम इसकी सुरुवात कर रहे हैं, सायुक्त राष्ट महासचिव कौफी अन्नान के सेंटेंस से, जिन्होंने ये इस पर्ष्ट कहा, कि वैस इसके लाभ है, वो बहुत ही असमान रूप से वितरित हैं, क्योंकि वैस्विक बाजार को अभी तक जो सहभागी सामाजिक लक्ष थे, उस पर आधारित नियमों के अधीन नहीं किया गया है, और यहां पर हम ये देखते हैं, कि जहां जहां भूमंडली करण की शुरुवा से कमी दिखाई दे रही है, क्योंकि जो इसका एक्सिटिूशनल फ्रिमवर्क है, जो इसका संस्था गत धाचा है, वो भेद भाव से भरा हुआ है, एक तरफ तो ये प्रावधान है, कि जो राष्ट्रों की सीमाएं हैं, वो ब्यापार या पूंजी के प्रवाह में बाधक नहीं बनेगी, लेकिन दूसरी तरफ तकनीक और स्रम के प्रवाह की राह में अर्चने डाली जा रही है, विकास उसील देशों से तो ये उमीद की जाती है, कि वो अपने बाजार अमीर देशों के लिए खोलने, पूंजी का निवेश अपने यहां पर होने दें, लेकिन उ विक्षित देशों से तकनीक की मांग न करें, निर्विग्न स्रम प्रवाह की मांग न करें, आज भी विक्षित देशों में जो प्रवासी मजदूर हैं, जो प्रवासी स्रमिक वर्ग हैं, उसके प्रती एक निगेटिव एप्रोच, वहां की राजनितिक और सामाजिक सोच में गहरे बैठा हुआ है वहाँ पर ये मान करके चला जाता है कि ये जो प्रवासी मजदूर आ रहे हैं बाहर से जो टेक्नोक्रेट्स या जो वर्कफोर्स आ रही है ये वहाँ के मूल निवासियों के राजनितिक वर्चस्व में सेंध लगाने का काम करेगी या उनकी फिर सा नशलवाद की राजनीति करने वालों को एक जुन्जुने के रूप में उन्हें ये मौका मिल गया है एक खतियार के रूप में मिल गया है कि ये प्रवासी मूल निवासियों से रोजगार का अफसर छीन लेंगे या उनके लिए उनकी सरकारों के द्वारा जो कल्यान कारी क किया जाता है जो welfare schemes मनाई जा रही हैं ये प्रवासी उसमें हिस्चेदारी के मांग करेंगे जो इनके प्रवास संबंधी कानून हैं वो धेर सारी प्रतिबंधों से भरे हुए हैं और दूतावासों के द्वारा भी उनके उपर धेरों प्रतिबंध लगाए जाते हैं इस भू परदस्ट गैप देखने को मिलता है आयवितरन की असमानताएं बढ़ी हैं संगठित क्षेत्र में रोजगार के जो अवसर है वो कम हुए हैं और इसलिए जादा तर स्रमिक अब और संगठित क्षेत्रों में काम करने के लिए मजबूर हो गए हैं जहां उत्पादक्ता भी कम है मजदूरी का इस्तर भी कम है श्रम भी और उत्पादन की किस्म भी घटिया है भूमंडली करण ने रीजिनलिजम को भी बढ़ावा दिया है वो इस प्रकार से कि वैस्वी करण के इस दौर में कुछ ही लोगों को प्रांतों को राश्ट्रों को लाभ के अवसर मिले है जहां पर इन अमीर एवं विक्षित देशों के द्वारा वहां अपना इन्वेस्ट किया गया वहां पर लोगों को आने का मौका मिला और वही एरियाज फ्लोरिस भी हुए हैं आगे भी बढ़े हैं दूसरी तरफ जो संपत्ति साली तबका था जो उच्छ शिक्षित प्रे जबकि दूसरी तरफ जो छोटे मोटे काम करने वाले लोग हैं जो जोखिम नहीं उठा सकते हैं या किराय की तकनीक अपना रहे हैं उन्हें इसमें जब बरदस्त रूप में नुकसान देखने को मिलता है भू मंडली करण के इस दौर में जीतने वाले जो राज्य हैं उसम पूर्वेशिया को लेते हैं और जो पिछडने वाले जो मुलक हैं उनको हम उनमें हम लेटिन अमेरिका आफ्रिका पूर्वेशिया दक्षिन एसिया इनको शामिल करते हैं इस वैस्वी करण के युग में जब विश्व ब्यापार संगठन जैसी संस्थाओं का गठन हुआ तो उनकी जो डोमेन है उनका जो अधिकारक्षित्र है उसमें वो मामले भी आगए हैं जो संबंधित राष्ट्रों की आर्थिक गतिविधियों को सामाजिक संबंधों को निर्धारित करते हैं प्रभावित करते हैं जो पूरी तरह संप्रभू राष्ट्रों के अधिकारक शेत्र में ही आते हैं. इसे भूमंदली करण का नाम दिया गया जिसका उद्देश्य सद से राश्टरों की संप्रभुता का हनन करना, उनकी अधिकारों को सीमित करना, उनकी आचिक कतिविधियों, उनकी सामाजिक समरस्ताओं को टत्री बंदित करने का, नेरधारित करने का कार्य इस WTO जैसी संस्ता के द्वारा किया जाने लगा इसके अलावा जो सबसे बड़ा ड्रॉबैक हमें देखने को मिल रहा है वो ये कि भू मंडली करन की ब्यवस्था में जो स्वत्तंत्र ब्यापारिक उद्यम हैं, उनका गला घोटा जा रहा हैं हम विकास सील देशों को यदि एक तरफ रखतें, तो जो स्वयम विक्सित देश हैं, उन विक्सित देशों में भी जो इस्थानिय व्यापारी हैं, उन इस्थानिय व्यापारी खितों के समक्ष भी जबरदस्त संकट पैदा हो गया है और उनके पास इन बहु राश्ट्रिय निगमों के महत्वहीन पिछलगवू के रूप में काम करने के सिवाए और कोई विकल्प नहीं पचा है। के ओवर ओल वर्ड पर देखने को मिल रहे हैं। उसमें सबसे प्रमुख है वो ये है कि वैस्वी करण बात तो कर रहा था कि ये प्रजातंत्र को मजबूत करेगा, प्रजातंत्र को स्थायत प्रदान करेगा, लेकिन वास्तविक्ता ये है कि ये प्रजातंत्र के लिए विप इस वैस्वी करण के दौर में दूसरे राष्टर में हस्तक्षिप करने के लिए सेना को भेजने किया वे सकता नहीं है, केवल इतना ही परियाप्त है कि जो financial flow है, जो वित्तिय प्रवाह है, उसको रोक दिया जाए, ब्यापार प्रतिबंद लगा लिया जाए, या अनेक प्रक से दूसरे देश में जीवी का उपारजन को प्रभावित करने की गोशिस की जाए, नेक्स्ट जो हमें इसका निगेटिव इंपक्ट देखने को मिल रहा है, वो ये कि जो उसकी industrial process थी, जो industrial growth थी, जो अद्योगिक प्रक्रिया, अद्योगिक विकास था, developing countries का, उसके उपर ह हमें जबर्दस्ट प्रभाव देखने को मिल रहा है, और वो ये कि विदेशी वस्तुओं के द्वारा, निर्मित वस्तुओं की गुणवत्ता के समक्ष, ये विकास शील राष्ट उनसे प्रती इस परधा करने में पीछे रह जाएंगे, रिजल्ट इसका जो होगा, वो य ये मान करके चलते हैं, कि जो आधुनिक स्वचालित मशीने हैं, उनका प्रयोग करने से कम स्रमिकों की जरूरत पड़ेगी, जिसका जो परिनाम निकलेगा वो ये है, कि रोजगार के अवसर कम हो जाएंगे, स्रमिकों में बेरोजगारी की इस्थिती उत्पन होगी, इसी इसी प्रकार से ये जो MNCs हैं, जो विदेशी कमपनिया हैं, ये विकास फिल राष्ट्रों की प्राकृतिक संपदा का दोहन करती हैं, जिसके परिनाम स्वरूब वहां के नागरिकों का सामाजिक और आर्थिक शोषण किया जाता हैं, इसी प्रकार से ये देश की आत्मनेर भरता की, सेर्फ सफिसियंसी की, सेर्फ डिपेंडेंसी की, जो कंसेप्ट है, जो प्रजीशन है, उसको भी प्रभावित करती हैं, इसी प्रकार से ये रीजिनल इंबैलेंसेज को तिवर करती हैं, ये खेत्रिय असंतुलन को तिवर करती हैं, भारत में विदेशी कमपनियो को ज़्यादा तर जगहों पर नमीन स्विकृतियां प्रदान की गई उनका 51 प्रतीसत निवेश महाराष्ट पश्चमी बंगाल दिल्ली जैसे राज्यों में ही उद्योग स्थापित करने के लिए इंफैसिस रहा इसे छेत्रिय असंतुलन को पढ़ावा मिला इसी प्रकार से जो देशी अर्थ व्यवस्था है जो विश्व बाजार के लिए चलाई जाती है उसमें लगू उद्योग नश्ट हो जाते हैं इसी प्रकार से जो विदेशी पुझी है विकास शील देशों के नागरिकों की मूल भूत आवे सकताओं को छोड़ करके उन उत्पादों में लगती है जो व्यवसाईयों के लिए अधिक लाब प्रद है इसी प्रकार से गरीबी, विकारी, सामाजिक असंतुलन, सामाजिक विशंता जैसी समस्याएं अर्थ व्यवस्था के निर्थारण में प्राथ मिक्ता से हट जाती है और एक लक्षिय कारेकरम के रूप में निर व्याद स्विकार कर लिया जाता है इसी प्रकार से विकास स्वील देशों की आर्थिक वदहाली के लिए सरकार की जो जवाब देही है वो घटती चली जाती है यही जो इस्थिती हम ओवरॉल जो इसके निगेटिव इंपेक्ट देख रहे हैं उस निगेटिव इंपेक्ट से भारत भी अच्छूता नहीं रहा और जिसका रिजल्ट हमें देखने को भी मिल रहा है कि हम आज उपभोक्तावाद की जो संस्कृती हमारे यहां पर पैदा हुई उस उपभोक्तावाद की संस्कृती ने बचत के ऊपर कोई खास जोर अब नई युवा पीड़ी का नहीं ह और ऐसी स्थिती में पूंजी को जुटा पाना आसान नहीं है इसी प्रकार से कारे करने के लिए जो वातावरन तयार किया गया वह वातावरन स्वतंत्र बाजार की दिशा में धीमा है आज भी कुछ हमें प्रतिकूल स्थितियों का भी सामना करना पड़ता है जैसे हम एक् गुद्दों के ऊपर वह भारत को यह कंपेल करने की कोशिस में है उसके ऊपर इंफ्लूएंस है उसके ऊपर प्रैसर बनाने की कोशिस है कि वह अमेरिका के इन सब चीजों को स्विकार कर ले तो यहाँ पर जो इस्थिती है वह यह है कि एक तरफ तो हमारी अर्थ व्यवस् समक्ष्याओं के सामना करना पड़ेगा और स्रमिकों की छटनी स्रमिकों की बेरोजगारी और मशीनों की स्थापना से रोजगार की कमी तो यह एक बहुत बड़ी समस्या के रूपमें हमारे समक्स सभी जगह पर इंप्लूडिंग इंडिया देखने को मिल रहा है कुल मिला करके हम यदि इस वैस्वी करण का रिजल्ट देखे पूरी दुनिया के समक्स क्या रहा है तो इसमें हम ये कहेंगे कि वैस्वी करण की शुरुवात के साथ ही साथ वैस्वी करण की प्रक्रिया के जो भयावह परिणाम है वो सभी developing countries को भी समझ में आ गए और सभी म पास्ट रहे हों और उनको ये लगने लगा कि आँख बंद करके यदि हमने वैस्वी करण को अपनाया तो ये हमें हमारी एकनोमी को ओंधे मूं गिराने का काम करेगी इसको हम थोड़ा से एक्जाम्पुल्स के तौर पे ले सकते हैं जैसे पूर्वी ACI देशों में वित्त विश्व बैंक, अंतर राष्ट्रे मुत्राकोस, विश्व ब्यापार संगठन जैसे जो इंस्टिट्यूशंस रहे इन्होंने आपस में मिल करके विकास उसील राष्ट्रों के ऊपर ऐसी कड़ी सरते थोपने का काम किया जिसने महापर जन असंतोस को भी भढ़काने का काम किया, इसमें हम पूर्वी तिमोर का उदाहरन ले सकते हैं, इसी प्रकार से हमें एक और दूसरी समस्या भी देखने को मिलती है, वो ये कि इन वैस्वी करण के द्वारा जो नए नए आसपेक्स अपने में शामिल किया जा रहा है, और इसके मात्यम से वो दूसरे राष्ट को influence करने की कोशिस कर रहे हैं, उसमें जो सबसे बड़ा मुद्दा उभर करके आ रहा है, कि जो developing countries हैं, उनको ये लग रहा है, कि इस वैस्वी करण ने उनकी अस्मिता के उपर, उनकी आइडेंटिटी के उपर, उनकी पहचान के उपर, एक जबर दस्त, crisis क्रेट किया है, उ उनकी जो राजनितिक हित हैं, वो संकट में हैं, रिजल्ट के तौर पे अब ये इस्थिती हैं, कि कट्टरता उभर करके आ रही है, और ये कट्टरता वाद उन्हें चुनोती देने का काम कर रहा है, दूसरा जो उनका objection है, वो ये है, कि अंतरराष्ट्रिय कानून, स्रमिक इस्त्रियों, बच्चों के अधिकारों से संबंदित, जो अंतरराष्ट्रिय समझाते हैं, मानवा दिकारादी के मुद्दे हैं, उनको ये लगता है, कि ये पश्चमी देशों के लिए अलग हैं, और ड्वेलपिंग कंट्रीज के लिए अलग हैं, उनको ये लगता है, कि ये हमारे उपर गलत तरीके से इनी मुद्दों को लेकर के हमारी आस्तीन को मरोडने का काम करेंगे, हमारे आम्स को ट्विष्ट करने का काम करेंगे, इसको हम इस रूप में भी कह सकते हैं, कि जो राष्ट्र हैं, ड्वेलपिंग कंट्रीज, उनको ये डर है, खास कर जहां पर हमें नसलिय विवजताएं देखने को मिलती हैं, जातिय विवजताएं देखने को मिलती हैं, हमें मल्टी डाइवर्सिटी देखने को मिल रही है, कल्चर को लेकर के, रेस को लेकर के, रिलिजियन को लेकर के, उनका ये मानना है कि जो उनकी पहचान है, ये इस विश्व सांस्रितिक समरस्ता में खो जाएगी इसी वज़े से धार्मिक कटरता के माध्यम से वो अपनी पुनर परमपरागत्ता की पहचान को बनाए रखना चाहते हैं और उसी को अपनी रक्षा का एक मात्र साधन मान करके चलते हैं अन्य संस्कृतियों को ये हमेशा भिन मानते हैं और इसी लिए उनके साथ की किसी प्रकार का सामंजस से नहीं करना चाहते हैं दूसरे जो विदेशी प्रथाओं हैं उन विदेशी प्रथाओं को यदि ये देशी ये करण करना चाहें तो ये उसके भी विरोधी हैं उनका ये कहना है कि हम वैश्वी करण के साथ हमारी देशी करण की जो परंपरा है हम उसको अपना नहीं सकते हैं तो कुल मिला करके हम ये कह सकते हैं कि विश्व के पूझी बाजार के एकी करण से बाजार में कुशलता तो आई लेकिन इसके साथ ही साथ विकास शील देशों के समक्ष बहुत ज्यादा खत्रा, बहुत ज्यादा अरक्षा भी उत्पर्न हो गई है। उदाहरन के तौर पे पूर्वी एसिया की बैंकिंग व्यवस्था का हवाला दिया जाता है और ये कहा जाता है कि ये विश्व इस्तर की थी लेकिन जैसे ही वे संकट ग्रस्त हुए उन्हें संभालना बहुत भारी पड़ गया विश्व पूजी बाजार में हलकी सी उथल हाना कि भारत पूर्वी एसिया के तुलना में इस एसिया संकट से ज़्यादा प्रभावित नहीं हुआ क्योंकि तब उस समय हमारा अंतर राश्ट्रिय अर्थ ववस्था से जुड़ाव कम था इसी क्रम में ये कहा जाता है कि देश के बैंकों का पूर्ण निजी करण नही जिन्यांतरन रखना कठिन हो जाएगा और ऐसा इसमय बैंकों के निजी करण से लाब कम होएगा और खत्रा हमें ज्यादा देखने को मिलेगा हम समब करते वे ये कह सकते हैं कि जो विश्व ब्यापार संगठन है ये आज एक पुलीस मैन की फुमिका का निर्वाह कर रहा है कहने को तो ये अंतर राश्ट्री ब्यापार को पुरुत्साहित करने के लिए स्थापित किया गया लेकिन हकीकत इसकी ये है कि ये सामोहिक और अलग-अलग तौर पर विकास से इस देशों में अर्थतंत्र, समाज और राजनीती पर प्रभुत्व जमाने का एक मात्यम बन गया, बहु राश्ट्रिय निगमों को खुली छूट मिल गई और ये निर्धन राश्ट्रों के ऊपर धनी राश्ट्रों के एक नव उपनिवेशिय नियंत्रन के टूल के रूप में एमार्ज हो करके आया है, इसी प्रकार से अंतर राश्ट्रिय ब्यापार और अंतर खुलने की जो दरकार की जा रही थी, उसका सीधा सा अविप्राई ये है कि गरीब देश और अमीर देशों को बकरी और बाग की तरह एक ही घाट का पानी पीने की ब्यवस्था करना है, और इसमें रिजल्ट ये होएगा कि अमीर देश गरीब देशों से ज्यादा मुनाफ बढ़ाना जो अंततर राजनितिक निर्भरता और सामाजिक राजनितिक कीमत चुकाने तक जाएगा, और कुल मिला करके अर्थ व्यवस्था का तो भूमंडली करन हो गया, लेकिन जो हमारी राजनितिक व्यवस्था है, वो अभी भी राज्यों की सम्प्रभुता पर आधा तक यू